एक बार मेरा पुनः नमस्कार। मैं खुशबू बंसल, सहायक आचार्य ABST, आप सभी का राजकीय महाविद्यालय SUMERPUR के यूट्यूब चैनल पे स्वागत करती हूँ। आज हम अ, देखेंगे, अ, हमने जो हमारा प्री-, प्रीवियस वीडियो लेक्चर्स में हमने क्लासिफिकेशन ऑफ रेशियोज़ शुरू किया था, अनुपातों का वर्गीकरण करके हमने न्यूमेरिकल पोर्शन शुरू किया था। उसमें हमने फर्स्ट कैटेगरी तरलता अनुपात हम ऑलरेडी देख चुके थे। आज हम इसकी जो सेकंड कैटेगरी है क्रियाशीलता या कार्यकुशलता अनुपात, जिसे हम एक्टिविटी और एफिशिएंसी रेशियो के नाम से भी जानते हैं, इसके बारे में आज हम देखेंगे। क्रियाशीलता अनुपात क्यों निकाले जाते हैं? हर एक जो प्रबंधक होता है वो व्यवसाय, अ, में व्यवसाय की जो कार्य निष्पत्ति होती है या जो उसकी कार्यकुशलता होती है उसका मूल्यांकन करना चाहता है कि जो प्रबंध, जो संस्था में काम हो रहे हैं वो कुशलतापूर्वक हो रहे हैं, जो निष्पादन किया जा रहा है वो अकॉर्डिंग टू मानक किया जा रहा है कि नहीं किया जा रहा है। अगर उनको यह देखना है कि अगर संस्था की जो उपलब्ध संस्था में जो उपलब्ध साधन है या सेवाएँ हैं उनका पूर्णतः कुशलतापूर्वक उपयोग किया जा रहा है कि नहीं किया जा रहा है, तो क्रियाशीलता या कार्यकुशलता अनुपात निकाले जाते हैं। इनको निकालने के लिए हम विक्रय या फिर विक्रय की लागत और जो विभिन्न संपत्तियां होती है जैसे स्टॉक है, डेटर्स है, अ, फिक्स्ड असेट्स है, इन्वेस्टमेंट है, बीआर है, अ, क्रेडिटर्स है, इनके आधार पे की जाती है। इन इसीलिए इनको हम टर्नओवर रेशियो के नाम से भी जानते हैं, सेल्स रेशियो के नाम से भी जानते हैं और असेट्स मैनेजमेंट रेशियो के नाम से भी जानते हैं। तो सबसे पहले इस कैटेगरी में जो पहला अनुपात निकाला जाता है वो होता है स्कंद आवर्त अनुपात, स्टॉक और इन्वेंट्री टर्नओवर रेशियो। इसमें क्या करते हैं कि जो, अ, जो स्टॉक है, जो माल है, बेचे, जो माल हमने बेचा है उसकी लागत में औसत स्कंद का भाग देकर हम ये वाला अनुपात ज्ञात करते हैं। मतलब ये अनुपात क्या बताता है? यह अनुपात स्कंद के विक्रय में बदलने की दर बताता है कि जो स्टॉक है वो किस दर से सेल्स में कन्वर्ट हो रहा है। तो जो इसको निकालने का फॉर्मूला होता है वह होता है कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड या फिर revenue from operation is divided by cost of goods sold. अगर दे रखी है तब तो कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड लेंगे, अगर कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड की इंफॉर्मेशन क्वेश्चन में नहीं है तो उसकी जगह फिर हमें सेल्स लेना होगा, नेट सेल्स, जिसे हम रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन भी कहते हैं। इसे हम डिवाइड करेंगे एवरेज स्टॉक से। तो जो दो चीज़ों की आवश्यकता यहाँ पे हो रही है वो हो रही है एक तो बेचे गए माल की लागत और एक औसत स्कंद की। तो सबसे पहले हम बात करेंगे कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड कैसे निकालते हैं। तो दो तरह की संस्थाएँ होती है, हमें पता है। एक तो व्यापारिक संस्था होती है, मतलब जो माल को खरीद कर बेचने का काम करती है, और दूसरा निर्माणी संस्था होती है जो माल को बनाकर बेचने का काम करती है। तो पहले तो अगर व्यापारिक संस्था अगर है तो कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड कैसे निकालेंगे, या फिर cost of revenue from operation भी हम कह सकते हैं।
और ओपनिंग स्टॉक में प्लस करेंगे परचेज को, प्लस करेंगे डायरेक्ट एक्सपेंसेस को और माइनस करेंगे क्लोजिंग स्टॉक को, तो cost of revenue from operation हो, मिल जाता है व्यापारिक संस्थान की कंडीशन में। अगर निर्माणी संस्थान है तो कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन में opening stock of finish goods को ऐड करेंगे और closing stock of finish goods को लेस करेंगे, तब हमें कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड पता लग जाती है। अब यहाँ पे कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन कैसे निकाल सकते हैं? अगर कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन नहीं दे रखी क्वेश्चन के अंदर तो उसके लिए भी फॉर्मूला दे रखा है। मटेरियल कंज्यूम में, रॉ मटेरियल कंज्यूम या फिर डायरेक्ट मटेरियल में हम डायरेक्ट लेबर को ऐड करेंगे, डायरेक्ट एक्सपेंसेस को ऐड करेंगे और मैन्युफैक्चरिंग एक्सपेंसेस को अगर ऐड करते हैं तो कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन यहाँ पर निकल जाती है। अगर हमें कुछ और तरीके से इंफॉर्मेशन दे रखी है, सेल्स दे रखी है, ग्रॉस प्रॉफिट दे रखा है, तो कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड निकालने का फॉर्मूला होता है सेल्स माइनस ग्रॉस प्रॉफिट। दूसरी जो मद यहाँ पे काम में ली जाती है फॉर्मूले में वो होता है एवरेज स्टॉक। एवरेज स्टॉक बहुत आसान है, ओपनिंग स्टॉक क्लोजिंग स्टॉक को ऐड करके उसे हम दो का भाग देंगे तो एवरेज स्टॉक फाइंड आउट हो जाता है। तो एवरेज इन्वेंट्री टर्नओवर रेशियो निकालने का फॉर्मूला होता है cost of goods sold is divided by average stock. पहले ही बता चुकी हूँ, अगर कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड नहीं दे रखा है तो हम नेट सेल्स को डिवाइड करेंगे एवरेज स्टॉक से। तो नेट सेल्स कैसे निकालते हैं? नेट सेल्स, सेल्स को नेट करने का मतलब है कि उसमें से अगर कोई सेल्स रिटर्न अगर क्वेश्चन में दे रखा है तो टोटल सेल्स में से सेल्स रिटर्न को लेस कर दिया जाता है और नेट सेल्स पता लग जाती है। लेकिन ये वाला फॉर्मूला हमें तभी काम में लेना है जब क्वेश्चन में कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड नहीं दे रखा है। यह अनुपात हमें यह बताता है कि जो, जो स्टॉक में हमने पैसा इन्वेस्ट, इन्वेस्ट कर रखा है उसकी हर एक एक इकाई का प्रयोग करके विक्रय की अधिक मात्रा प्राप्त की, की गई है। मतलब कि जो हमने स्टॉक में पैसा इन्वेस्ट कर रखा है तो कहीं ना कहीं हमें प्रॉफिटेबल है, वो पैसा ब्लॉक नहीं हो रखा है, वो सही जगह इन्वेस्ट हो रखा है क्योंकि हमारी सेल्स जो है वो ज़्यादा है। और अगर जितना अधिक ये स्टॉक टर्नओवर रेशियो अच्छा होगा ऐसी दशा में ये उतना ही संस्था के लिए ये अच्छा होता है। और जितना नीचा होता है इसका मतलब ये है कि <clears throat> व्यवसाय जो है वो मंदी के दौर से गुजर रहा है या फिर स्कंद में आवश्यकता से अधिक पैसा इन्वेस्ट कर रखा है या फिर भविष्य में स्टॉक के मूल्य वृद्धि की संभावना है। इस तरीके से हम आ, हमें ये कोशिश करनी चाहिए कि स्टॉक टर्नओवर रेशियो हमारा ज़्यादा रहना चाहिए। दूसरा जो स्टॉक टर्नओवर रेशियो में ही हमें निकालना होता है वो एक क्वेश्चन में कभी-कभार स्टॉक वेलोसिटी भी पूछ लेते हैं।
स्टॉक वेलोसिटी मतलब स्कंद की गति। तो स्कंद की गति के निकालने का जो फॉर्मूला होता है वह होता है, पहले तो जो स्टॉक टर्नओवर रेशियो है उसको उल्टा कर लेंगे हम। तो उल्टा करने के लिए हमें एवरेज स्टॉक को ऊपर ले लेंगे और कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड को नीचे ले लेंगे और इंटू करेंगे नंबर ऑफ डेज और मंथ इन डेज। अगर हमें डेज में निकालना है तो इंटू थ्री सिक्सटी फाइव कर देंगे, अगर मंथ्स में निकालना है तो इंटू ट्वेल्व कर देंगे नंबर ऑफ डेज या फिर number of months in a year. और दूसरा एक फॉर्मूला होता है कि पहले हम स्टॉक टर्नओवर रेशियो निकाल निकाल लेंगे और फिर नंबर ऑफ डेज और number of months in a year में स्टॉक टर्नओवर रेशियो को भाग लगा देंगे। तो इस प्रकार से स्टॉक वेलोसिटी प्राप्त हो जाती है। इसे हम अगर एक इलस्ट्रेशन के माध्यम से समझना चाहें तो यहाँ पर दे रखा है opening stock, purchase, carriage inward, sales और क्लोजिंग स्टॉक। तो सबसे पहले तो हम कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड निकालेंगे। ओपनिंग स्टॉक बीस हज़ार है, प्लस करेंगे परचेज चालीस हज़ार, प्लस करेंगे डायरेक्ट एक्सपेंसेस जो कि कैरीज इनवर्ड के नाम से यहाँ पे दे रखा है पाँच हज़ार, और माइनस करेंगे क्लोजिंग स्टॉक पंद्रह हज़ार, तो यहाँ पे जो आ जाएगा कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड वह आ जाएगी पचास हज़ार। एवरेज स्टॉक भी निकाल रखा है opening plus closing divide by two करके सत्रह हज़ार पाँच सौ। तो इस तरीके से स्टॉक टर्नओवर रेशियो जो यहाँ पे आया है वह आया है पचास हज़ार डिवाइड बाय सत्रह हज़ार पाँच सौ करके दो पॉइंट आठ छः टाइम्स। अब देखो जो हमने तरलता अनुपात निकाले थे वो हमने इस टू वन करके लिखे थे, two is to one, three is to one, लेकिन ये जो टर्नओवर रेशियो है वो हमें टाइम्स में बताने हैं, ठीक है, दो पॉइंट आठ छः टाइम्स में हमें अभिव्यक्त करना है। सेकेंड जो रेशियो यहाँ पे आता है वह आता है debtors turnover ratio. Debtors turnover ratio का मतलब क्या है कि यह अनुपात हमें क्या बताता है कि देनदारों की वसूली का गुणात्मक विश्लेषण करने के लिए ज्ञात किया जाता है कि जो देनदारों से वसूली हो रही है वो प्रॉपर तरीके से हो रही कि नहीं हो रही, जल्दी हो रही कि नहीं हो रही, या फिर विक्रय का कितना भाग जो है वो डेटर्स के रूप में फंसा हुआ है, ठीक है। तो ये फॉर्मूला हमें इस इस फॉर्मूले में हमें संस्था के जो डेटर्स है और जो उधार विक्रय है, शुद्ध उधार विक्रय, उसमें संबंध स्थापित किया जाता है। तो इसका फॉर्मूला जो होता है वह होता है net credit sale, net credit sales या फिर net credit revenue from operation. यहाँ पे कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड नहीं लेनी है क्योंकि डेटर्स जो है वो उधार विक्रय से संबंधित हो, होते हैं। तो यहाँ पे जो हमें लेना है वो नेट सेल्स लेनी है और उधार सेल्स लेनी है, net credit revenue from operation, उसको डिवाइड करना है एवरेज रिसीवेबल से। तो एवरेज रिसीवेबल तो कैसे निकालते हैं, ओपनिंग डेटर्स और बीआर में जोड़ेंगे क्लोजिंग डेटर्स और बीआर, डेटर्स और बीआर दोनों लेने हैं हमें यहाँ पर, ओपनिंग और क्लोजिंग को जोड़ के दो का भाग लगाना है तो एवरेज रिसीवेबल निकल जाएगा।
और नेट क्रेडिट सेल्स कैसे निकालेंगे? अगर टोटल सेल्स दे रखी है तो उसमें से हम सेल्स रिटर्न को लेस करेंगे तो नेट सेल्स निकल जाएगी, और अगर कैश सेल्स को भी लेस करेंगे तो क्रेडिट सेल्स निकल जाएगी। और डेटर्स टर्नओवर में दोनों को डिवाइड कर देंगे तो डेटर्स टर्नओवर रेशियो निकल जाएगा। एवरेज, जैसे हमने वहाँ पे स्टॉक वेलोसिटी निकाली, वैसे ही यहाँ पर डेटर्स वेलोसिटी भी हम निकाल सकते हैं, जिसे हम औसत संग्रहण अवधि कहते हैं, एवरेज कलेक्शन पीरियड करते हैं, कहते हैं। यह अवधि क्या बताती है कि देनदारों से धन संग्रह या वसूली के औसत समय को बताती है कि कितने समय में वसूली हम कर रहे हैं। इसका जो फॉर्मूला होता है, जैसे स्टॉक वेलोसिटी निकाला था हमने, वैसे ही यहाँ पे पहले डेटर्स टर्नओवर रेशियो को उल्टा करेंगे और इंटू कर देंगे नंबर ऑफ मंथ्स और डेज इन अ ईयर, या फिर मंथ्स और डेज इन अ ईयर में हम डेटर्स टर्नओवर का भाग लगा देंगे, तो दोनों ही फॉर्मूले यहाँ पर होते हैं। रिसीवेबल का मतलब आपको पता ही है, डेटर्स और बी आर से है। तो इसे हम एक एग्जाम्पल के थ्रू समझ सकते हैं। एक एग्जाम्पल दे रखा है हमें यहाँ पर, total gross revenue from operation दे रखा है, cash total gross revenue from operation मतलब टोटल सेल्स दे रखी है पाँच हज़ार पाँच लाख की, कैश सेल्स दे रखी है एक लाख अस्सी हज़ार की, तो पाँच लाख में से एक लाख अस्सी हज़ार हम यहाँ पर लेस कर देंगे। साथ ही साथ हमें दे रखा है revenue from operation returns, returns मतलब सेल्स रिटर्न्स, तो अट्ठाईस हज़ार भी हम यहाँ पर लेस कर देंगे। पाँच लाख में से एक लाख अस्सी हज़ार और अट्ठाईस हज़ार दोनों को हम लेस कर देते हैं तो आ जाती है यहाँ पर net credit revenue from operation दो लाख बानवे हज़ार। इसके बाद में एवरेज रिसीवेबल निकालने के लिए ओपनिंग डेटर्स ऑफ बी आर और क्लोजिंग डेटर्स ऑफ बी are को जोड़ रखा है और डिवाइड कर रखा है दो से, तो एवरेज रिसीवेबल यहाँ पे आया है पैंतालीस हज़ार का। हमें एवरेज कलेक्शन पीरियड अगर निकालना है तो जो डेटर्स टर्नओवर रेशियो आया है पैंतालीस हज़ार, सॉरी एवरेज जो रिसीवेबल है पैंतालीस हज़ार, इसको हमने ऊपर ले लिया और नीचे ले लिया दो लाख बानवे हज़ार, मतलब इस फॉर्मूले को हमने यहाँ पर उल्टा कर दिया है और इंटू कर दिया है number of days three sixty five से, तो फिफ्टी सेवन डेज की क्या आ गई डेटर्स वेलोसिटी, मतलब एवरेज कलेक्शन पीरियड। नेक्स्ट जो फॉर्मूला यहाँ पर है क्रेडिटर्स टर्नओवर रेशियो, जैसे हमने डेटर्स टर्नओवर रेशियो निकला निकाला वैसे ही क्रेडिटर्स टर्नओवर रेशियो की गणना हम कैसे निकाल कै, क्यों निकालते हैं कि उधार क्रय और जो लेनदार है, उधार क्रय और लेनदारों के मध्य संबंध स्थापित किया जाता है इसमें, इस रेशियो के थ्रू।
ये क्या बताता है अनुपात कि उधार क्रय का कितने समय में भुगतान हम कर रहे हैं, संस्था कितने समय में भुगतान कर रही है, इसको जो निकालने का फॉर्मूला होता है वो उसमें हमने नेट क्रेडिट सेल्स ली थी, यहाँ पे हम नेट क्रेडिट परचेज लेंगे। डिवाइड वहाँ पर हमने एवरेज रिसीवेबल से किया था, यहाँ पे हम एवरेज पेबल से करेंगे। नेट क्रेडिट परचेज निकालने के लिए हम टोटल परचेज में से कैश परचेज और परचेज रिटर्न को लेस करेंगे और एवरेज पेबल निकालने के लिए ओपनिंग क्रेडिटर्स और बीपी और क्लोजिंग क्रेडिटर बीपी को ऐड करके दो का भाग लगाएँगे। अगर हमें उसी तरीके से जैसे हमने एवरेज कलेक्शन पीरियड निकाला था, वैसे ही यहाँ पर एवरेज पेमेंट पीरियड हम निकाल सकते हैं। तो उसके लिए वही दो फॉर्मूले हैं। एक तो हम इस फॉर्मूले को उल्टा करके नंबर ऑफ मंथ्स और डेज इन अ ईयर में, और दूसरा कि मंथ्स और डेज इन अ ईयर में हम क्रेडिटर टर्नओवर रेशियो का भाग लगा सकते हैं। इसे एक एग्जाम्पल के थ्रू भी समझा रखा है कि टोटल परचेज दे रखी है, कैश परचेज दे रखी है और परचेज रिटर्न दे रखी है। तो छः लाख में से एक लाख तीस हज़ार और इक्यावन हज़ार को लेस कर देंगे तो आ जाएगा चार लाख उन्नीस हज़ार। उसके बाद में आ, जो पेबल्स अगर हमें निकालना है तो क्रेडिटर्स एट the end दे रखे हैं और बीपी एट the end दे रखे हैं। ओपनिंग क्रेडिटर्स और ओपनिंग बीपी अगर हमें नहीं दे रखा है तो फिर हम क्या करेंगे, डायरेक्ट इन क्लोजिंग को ही ऐड करके हम यहाँ पर कंसीडर कर लेंगे। तो यहाँ पर आ, है क्रेडिटर्स और बीपी कितना कितना है यहाँ पर, एक लाख और साठ हज़ार, ठीक है, एक लाख और साठ हज़ार दोनों को अगर हमने ऐड कर दिया तो कितना आया, एक लाख साठ हज़ार। तो चार लाख उन्नीस हज़ार में एक लाख साठ हज़ार का भाग लगाएंगे तो क्रेडिटर टर्नओवर रेशियो कितना आ जाएगा, दो पॉइंट छः दो टाइम्स। उसके बाद में अगर एवरेज पेमेंट पीरियड निकालना है तो इस फॉर्मूले को उल्टा कर देना है, एक लाख साठ हज़ार डिवाइड बाई चार लाख उन्नीस हज़ार into number of days in a year तीन सौ पैंसठ से भाग लगाना है तो यहाँ पे आ जाएगा एक सौ उनचालीस पॉइंट तीन आठ दिन। तो इस प्रकार से हमने क्रेडिटर्स टर्नओवर कैसे निकालते हैं और एवरेज पेमेंट पीरियड कैसे निकालते हैं इसकी बात हमने करी। नेक्स्ट हम देखेंगे हमारे अगले वीडियो लेक्चर में। Thank you so much.